जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। सो फ्रेंड्स, फरवरी 2020 में खबर सामने आई कि USA United State of America सरकार तत्कालीन राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के तहत एक heavyweight fighter jet F fifteen E X की पेशकश करके Indian Air Force की MMRCA टेंडर प्रतियोगिता में उतारना चाहती थी। F fifteen E X F fifteen air superiority fighter का नवीनतम वर्जन है, जिसने पहली बार उन्नीस सौ बहत्तर nineteen seventy two में उड़ान भरी थी, जबकि F fifteen E x बाहरी रूप से एक मानक F-15 के समान दिखता है। F fifteen E x में एक नया fly-by-wire system, अधिक शक्तिशाली processor and advanced electronics warfare suite है। जैसे इसी साल की शुरुआती में Boeing ने पुष्टि की कि Indian Air Force को F fifteen E x की पेशकश की गई थी। F fifteen E x भारतीय वायुसेना के लिए अन्य सभी विमानों की तुलना में काफ़ी भारी है। जी हाँ, और लगभग तेरह टन एयर टू एयर और एयर टू सरफेस के हथियारों और ईंधन टैंक्स का payload ले जा सकती है। जी हाँ, जो कि Dassault Rafale से काफ़ी अधिक है। इसी साल फरवरी में F fifteen E x ने अमेरिका वायुसेना को डिलीवरी से पहले अपनी पहली उड़ान भरी थी। ध्यान रखें, यूएसए Air Force 2025 तक 2025 तक 76 units F fifteen E X fighter jets लड़ाकू विमान खरीदने का इरादा रखती है। और हाल ही में 2021 अक्टूबर 8 को भारतीय वायुसेना दिवस को चिन्हित करने के लिए अमेरिका इंजन निर्माता Pratt & Whitney ने F fifteen E x के एक वीडियो के साथ Indian Air Force को अपनी शुभकामनाएं दी थी। जी हाँ, जैसे Pratt & Whitney ने ट्वीट किया था, हमें कोई Indian Air Force विमानों को शक्ति प्रदान करने पर गर्व है और अपने एफ हंड्रेड इंजन के साथ F fifteen E x को यह फाइटर जेट को पावर प्रोवाइड शक्ति प्रदान करके अवसर के लिए उत्साहित है। जी हाँ, ये Pratt & Whitney की तरफ से कहा गया है। जबकि यूएसए Air Force द्वारा खरीदे जा रहे F fifteen E X first batch General Electric के एफ वन हंड्रेड टेन इंजन का उपयोग करेंगे। और Pratt & Whitney के मुताबिक F hundred P W two hundred twenty nine अब तक विकसित सबसे सक्षम सबसे विश्वसनीय फोर्थ जनरेशन का इंजन है, जिसका डिमेंशन एंड थ्रस्ट समान है। जी हाँ, ये Pratt & Whitney की तरफ से कहा जा रहा है। मतलब हमारे भारत की तरफ, हमारे भारत को Pratt & Whitney की तरफ से ये कहा जा रहा है कि हम ये ये फाइटर जेट पर नए इंजन को शामिल कर रहे हैं और ये एक न्यू वर्जन aircraft है जो कि हम यूएसए Air Force को अभी प्रोवाइड किए हैं और आप चाहते हैं तो इसे खरीद सकते हैं, अपना Air Force में शामिल कर सकते हैं।